प्यासे कौवे की कहानी, दोस्तों एक बार की बात है कि बहुत तेज चिलचिलाती गर्मी पड़ रही थी, दोपहर का समय था, इस गर्मी भरी दोपहर में एक कौवा प्यास के मारे पानी की तलाश में भटक रहा था, बहुत से जगर ढूंधने के बाद भी कौवे को पानी नहीं मिला, पानी की तलाश में कौवा उड़ता ही जा रहा था, पानी की तलाश में उड़ते हुए प्यासे कौवे की नजर एक पानी से भरे घड़े पर पड़ी, कौवा घड़े के पास आया और पानी पीने के लिए प्यासे कौवे ने जैसे ही अपना मुह घड़े के अ कौवे ने घड़े के पास पड़े पत्थर और कंकर अपनी चोंच में लाकर घड़े में डालने लगा एक दो कंकर कौवा अपनी चोंच में दबा कर लाता और घड़े में डाल देता पत्थर और कंकर डालने से घड़े का पानी उपर आने लगा प्यासा कौवा बड़ी मेहनत से तब तक धड़े में पत्थर डालता रहा जब तक धड़े का पानी घड़े के उपरी सिरे तक नहीं आ गया कौवे की मेहनत रंग लाए और देखते ही देखते पानी घड़े के उपरी सिरे तक पहुँच गया जिसके बाद प्यासे कौवे ने पानी पीकर अपनी प्यास बुझाए कहानी की सीख, उपर बताए गई कौवे की कहानी हमें ये सीख देती है कि किसी भी परिस्थिती में अपना स्वभाव सकारात्मक रखें यदि आप किसी कार्य को शुरू करने से पहले हारमान लेंगे तो हार निश्चित है आपको बस अपने कार्य को सिधर करने के लिए इमानदारी से मेहनत करते रहना है आपको सफलता जरूर मिलेगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि आपके बहुत काम आएगा